नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विभिन्न विभागों, प्राधिकरण और न्यायालयों के लिए अलग अलग संवर्गों के 209 नवीन पदों के सृजन को मंजूरी दी है। इस मंजूरी से न केवल युवाओं को रोजगार के अवसर मिल सकेंगे, बल्कि राजकार्य का सुचारू संचालन हो सकेगा। मुख्यमंत्री ने 40 नए न्यायालयों के लिए 120 नए पद, वन्य जीवों की देखभाल के लिए 50 पद, रेरा और ट्रिब्यूनल के लिए 31 पद और अजमेर मेडिकल कॉलेज के लिए चिकित्सक शिक्षकों के 8 पदों के सृजन को मंजूरी दी है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को इस बार पश्चिम बंगाल पुलिस की सख्ती का सामना करना पड़ गया। बंगाल के इंटाली विधानसभा क्षेत्र में प्रचार करने पहुंचे शेखावत को पुलिस ने उस वक्त रोक लिया जब वे एक चुनावी सभा स्थल की ओर जा रहे थे। हालांकि पुलिस की इस रोक के बाद केंद्रीय मंत्री ने रोके गए स्थान पर ही इंटाली से भाजपा प्रत्याशी प्रियंका टिबरेवाल के लिए सभा कर डाली। केंद्रीय मंत्री शेखावत ने यहां आक्रामक अंदाज में भाषण दिया। उन्होंने चुनाव प्रचार से रोके जाने पर ममता बनर्जी सरकार पर जमकर निशाना साधा। राजस्थान में अप्रैल से गर्मी के तीखे तेवर महसूस किए जा रहे हैं। अधिकतर जिलों में तापमान 35 के पार पहुंच गया है। मरुस्थलीय जिलों में तो हालात और भी खराब होने लगे हैं। आने वाले दिनों में पश्चिमी राजस्थान की स्थिति और बिगड़ने वाली है। अप्रैल की शुरुआत में आसमान से बरसती आग से मरुधरा का तापमान लगातार बढ़ता रहा है। भीषण गर्मी के साथ साथ राजस्थान में आंधी अंधड़ लोगों को परेशान कर रहा है। पूरे देश में पश्चिमी राजस्थान के जिलों को रेड जोन में शामिल किया गया है, यानी प्रशासन को हाई अलर्ट पर रहना होगा। इसके अलावा पूर्वी राजस्थान को ऑरेंज जोन में शामिल किया गया है। इसका मतलब प्रशासन को सतर्क रहना होगा। मौसम विभाग ने अपना ताजा बुलेटिन जारी किया है। पाँच छह अप्रैल को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर, नागौर, जोधपुर, बीकानेर, हनुमानगढ़, ganganagar, चूरू में प्रभाव देखने को मिलेगा। राजस्थान में विधानसभा की तीन सीटों पर उपचुनाव चल रहे हैं, लेकिन इस चुनाव में एक नई चर्चा शुरू हो गई है। चर्चा ये है कि क्या उपचुनाव में एक ही पार्टी की दो टीम चुनावी मैदान में हैं? क्या जो लोग कल तक अपने थे वही आज बीजेपी के लिए पराये हो गए हैं? और क्या इन सीटों पर आमने सामने का मुकाबला है या त्रिकोणीय? दरअसल ये सभी सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने भी तीनों सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं और इसके बाद बीजेपी ने आरएलपी को कांग्रेस की बी टीम बताते हुए आरएलपी पर सवाल उठा दिए हैं। बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत शुक्रवार को उदयपुर से नाथद्वारा पहुंची, जहां उन्होंने श्रीनाथ जी के राजभोग झांकी में दर्शन किए। इस दौरान अभिनेत्री कंगना रनौत ने अपने आगामी फिल्मों को लेकर मनौती भी मांगी। वहीं दर्शन के बाद अभिनेत्री कंगना को देखने के लिए बड़ी संख्या में श्रीनाथ जी के मंदिर में उनके फैंस जुट गए। इस दौरान कंगना ने भी फैंस का अभिवादन स्वीकार किया और उनके साथ तस्वीरें भी ली।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोरोना की दूसरी लहर में बिना लक्षण वाले सामने आ रहे अधिकांश मरीजों की स्थिति पर सोशल मीडिया के जरिए चिंता जताते हुए आमजन से कोविड हेल्थ प्रोटोकॉल की पालना करने की अपील की है। गहलोत ने ट्वीट कर कहा है कि कोरोना की इस दूसरी लहर में आ रहे अधिकांश मरीज बिना लक्षणों वाले हैं। पहले मरीज में लक्षण दिखते थे, जिससे उनकी पहचान कर क्वारंटीन करना आसान था। बिना लक्षणों वाले मरीजों की पहचान बिना टेस्ट के मुश्किल है। राजस्थान की तीन सीटों पर हो रहे उपचुनाव के बीच ही गहलोत सरकार नौकरशाही में फेरबदल करने की तैयारी में है। विश्वस्त सूत्रों की माने तो आज तीन दर्जन से ज्यादा आईएएस, आईपीएस और आरएएस अधिकारियों को इधर-उधर किया जा सकता है। बताया जा रहा है कि तबादला सूची को लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मंथन कर चुके हैं। जैसलमेर जिले में स्थित राष्ट्रीय मरु उद्यान अभयारण्य में गत बुधवार को सुदासरी क्षेत्र में मादा गोडावण के बच्चे के साथ में विचरण करते हुए दिखाई दी। सुदासरी क्षेत्र में गश्त के दौरान वन विभाग के सहायक वन संरक्षक विजय बोराना तथा वनपाल कमराज सिंह की ओर से मादा गोडावण व बच्चे को देखा गया। सुदासरी क्षेत्र में पूर्व में सात मादा गोडावण बच्चों के साथ विचरण कर रही है, जो कि पिछले वर्ष अंडों से निकले हैं, जबकि 31 मार्च को दिखाई देने वाला बच्चा संभवतः एक सप्ताह का प्रतीत हुआ, जो कि दर्शाता है कि फरवरी माह में ही गोडावण की ब्रीडिंग की शुरुआत हो चुकी है। राजस्थान में जैसलमेर पहला जिला होने का गर्व प्राप्त हो चुका है, जहां बीमा परिपक्वता अभियान के तहत वर्ष 2021-22 में सेवानिवृत्त होने जा रहे राज्य कर्मियों का बीमा परिपक्व होने की स्थिति में एक ही फ्लॉट में शत प्रतिशत लक्ष्य अर्जित करते हुए भुगतान की प्रक्रिया संपादित की गई। जैसलमेर जिला कलेक्ट्री सभा कक्ष में गुरुवार को आयोजित कार्यक्रम में जिला कलेक्टर आशीष मोदी ने 31 मार्च को बीमा पॉलिसी परिपक्व हो जाने वाले उन सभी 310 कर्मचारियों को कुल 15 करोड़ छियानवे लाख रुपए धनराशि का भुगतान माउस क्लिक कर जारी किया। अब इन सभी कर्मचारियों को उनकी बीमा परिपक्वता की राशि कोषालय से सीधे उनके खातों में पहुंचा दी जाएगी। जिला कलेक्टर मोदी ने राज्य बीमा एवं प्रावधायी निधि विभाग के उपनिदेशक डॉक्टर संजीव कुमार दास एवं सभी कार्मिकों की इस उपलब्धि के लिए सराहना की है और कहा कि सुशासन के क्षेत्र में ये बेहतर और अनुकरणीय कदम है, जिसका अनुकरण सभी विभागों एवं राज्य कर्मियों को करना चाहिए। राजस्थान के ज्यादातर जिलों में शुक्रवार को तेज धूप से तलखी बरकरार है। हालांकि जयपुर समेत कुछ जिलों में मामूली बादलों के कारण धूप धुंधली हो गई है। इसका असर लोगों के स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले तीन से चार दिन में पारा और तीन डिग्री तक चढ़ सकता है। जयपुर में शुक्रवार को तेज गर्मी का असर फिर से दिखाई दे रहा है। बीते 24 घंटे में जयपुर का अधिकतम तापमान 35 डिग्री और न्यूनतम 20 डिग्री दर्ज किया गया है। दोपहर तक फिर ये बढ़कर 35 डिग्री तक होने की संभावना है। राज्य के बीकानेर, चूरू, सीकर, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर आदि जिलों में कमोबेश मौसम का यही हाल है।
रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में गुरुवार को जोन दो के गांधरा देह इलाके में बाघिन टी सिक्सटी के एक शावक का शव शत विशत हाल में मिला। शावक करीब पाँच माह का था। सुबह ट्रैकिंग कर रहे वनकर्मियों को दुर्गंध आने पर शव का पता चला। शव पाँच दिन पुराना होने से सड़ गया था। वनकर्मियों ने शव को कब्जे में लिया। पोस्टमार्टम के लिए शहर स्थित राजबाग चौकी वन क्षेत्र में लेकर आए। यहाँ प्रशासनिक व वन विभाग के अधिकारियों व चिकित्सकों की उपस्थिति में शव का अंतिम संस्कार कर दिया गया। जयपुर के विकास को गति देने के लिए कवायद शुरू हो गई है। जेडीए शहर में बावन करोड़ के विकास कार्य करवाएगा। जेडीए में पीडब्ल्यूसी बैठक में विकास कार्यों को स्वीकृति प्रदान की गई। साथ ही जेडीए क्षेत्राधिकार के उद्यान पार्कों के लिए परामर्शदाता नियुक्त करने के निर्देश दिए गए। उद्यान पार्कों से जुड़ी शिकायतों को दूर करने के लिए जेडीए कार्यालय में कॉल सेंटर विकसित करने को भी कहा गया। जेडीसी गौरव गोयल के अनुसार जेडीए की वेस्ट वे हाइट योजना में विकास कार्यों के लिए 9 करोड़ बयासी लाख, ट्रांसपोर्ट नगर योजना के ब्लॉक ए बी में बीटी सड़क एवं लो वाइट कंपाउंड वॉल के लिए 11 करोड़ प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वीकृति दी गई। महाराष्ट्र में कोरोना के केस में बेहद तेज रफ्तार से हो रही बढ़ोतरी को देखते हुए सरकार ने सख्ती शुरू कर दी है। पुणे में अगले सात दिन शादी और अंतिम संस्कार को छोड़कर सभी सार्वजनिक कार्यक्रमों पर रोक लगा दी गई है। अंतिम संस्कार में 20 लोगों और शादियों में 50 लोगों को अनुमति होगी। यह आदेश शनिवार से प्रभावी होंगे। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा की कोरोना रिपोर्ट शुक्रवार को पॉजिटिव आई है। इसके बाद सुरक्षा के लिहाज से प्रियंका ने अपना असम दौरा रद्द कर खुद को होम आइसोलेट कर लिया है। प्रियंका ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि हाल ही में कोरोना संक्रमण के संपर्क में आने के चलते मुझे अपना असम दौरा रद्द करना पड़ रहा है। राजस्थान के सहाड़ा सीट पर भाजपा के बागी लादूलाल पितलिया ने शुक्रवार को नाम वापस ले लिया। बागी के नाम वापस लेते ही भाजपा ने राहत की सांस ली है। पितलिया ने नामांकन भरने से लेकर नाम वापस लेने तक कोई सार्वजनिक बयान नहीं दिया। भाजपा के बड़े नेताओं के दबाव के बाद पितलिया नाम वापस लेने के लिए तैयार हुए। पितलिया की नाम वापसी के बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने सहाड़ा से जीत सुनिश्चित होने का दावा किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।